तो चैन मेरे बागी केस वह आप सब्सक्राइब आज की वीडियो बेर में आपको कैली स्थैनिक की आर्ममेंड है इस्टेंड की प्रोडेशन सिखाने वाला हूं पर इसको सिखाने से पहले मैं आप से एक यह बात पूछना चाहता हूं कि आपको और आर्ममेंट आती हैं सबसे पहले हैंडसेंड और आपको आर्ममेंड आती हैं तो आरेंफू को आपको और आपे आति नहीं आती हैं तो आप परिआनी वीडियो को Ligley milhões अच्टहिंग का तुछ Can अवर पूजसको बाते हैं ऐस पांच स्शेय तो गाइस फ़र्च इस्टेप बढ़ाने से पहले मैं आप से एक बात यह कहने वाला हूं कि जो इसकी ओरिजिनल वोई से न वो मैंने डंब कर रही है और मैंने आपको द्वारे बोल के दिखाया तो इसका तो इसका मैंने और आपका सबसे पहला जो स्टेप आपका बैसिक प आपके अदर ज्ञाधा है तो आप इसको अपने एक्ष्ट जो कहते हैं इस तरह से आप कर सकते हो ठीक है आपका इसका दूसरे स्टेप बताता हूं तो पायक पूसरे सब्सक्राइब करने हों जिससे कि आप अपने आपको लोग कर पाऊँगे हैं ट्रेंट के टाइम पर ठ पतां तो प्रफ फश्ञ आपको विस तरह से करने है तो आप देख सकते हो तो पाइक पुष आपको यह पाइक शोल्टर ने एक पावर आएगी तो तो अब तीस राशेब यह आता है कि तीसरा स्टे में आपको पाइक PUSH आपको की होल्ड करना ठीक है वैक पाइक पुषप का अब आप होल्ड करते हो ना उससे आपके जो शोल्डर की साइड है जो है जिससे कि आप अपना कुछ उठाओगे ना यह आप हैंड्चेंड करोगे शोल्डर टाइम तो आपको एक लोक रहना पड़ेगा अगर आप लोक नहीं रहेगा आपका शोल्डर त करता है हमारा फ्रोग इस्टेंड से आपको अपना आपको लोग करने में और भी आजाए स्ट्रेंड की मलब आपको साहेता मिलेगी इसके मदद मिलेगी तो उससे क्या करना पूछ इस तरह से पोजिशन देख सकते हो पूजिशन आपको यह वाली लेनी है और फिर आपको कर सकते हो ठीक है फोली स्टेंड करने के बाद अब फिर आप जैसे अफ करते हैं तो इसे आपकी reparty करते है की आप अपने इससे लेकिशन को प्रिकर करोगे तो सब्सक्राइब को बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगी आपको र। करने वह अब फाइनल स्टेप आपको क्या गणना फाइनल इसका यह एक आपको अल्यक्क रहती सकते हैं आपको एसे अपनी लेख उछाने है और यह इसटी संबधने एक इसद आप और फ्रेटिस करते हो और गाइस वीडियो अच्छी लगए तो फ्लीज या वीडियो को से टूटोरियल चाहिए तो मुझे कमेंट कर सेकता हूं, थैंक यू